Everyone, welcome back to my YouTube channel Teaching Subjects. This is NikitaTiwari और आज की वीडियो में हम आपके DELED का पूरा process डिस्कस करेंगे। मतलब कि ट्वेल्थ क्लास से लेकर आप एक पूरा जो Teacher बनने तक का जो journey होता है उसके बारे में बात करेंगे कि आप कौन-कौन से एग्ज़ाम दे सकते हैं अपना DELED करने के बाद। ओके, सबसे पहले तो ट्वेल्थ जब आपका क्लियर हो जाता है उसके बाद आपको DELED का फॉर्म फिल करना होता है। जो भी डेट आएगी, अभी मई चल रहा है, मई में उसकी डेट आएगी और वो सारा process मैं आपको बताती रहती हूँ कुछ टाइम टू टाइम। ओके, जब आपका, आप ये फॉर्म फिल करेंगे तब आपका एंट्रेंस होगा। एंट्रेंस का जो भी सिलेबस है आपको पता है, उस सिलेबस के बेस पे आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा। उसमें जो बच्चे ज़्यादा मार्क्स लेके आएंगे उनका सिलेक्शन होगा। उसके बाद जो स्टूडेंट हैं दो साल तक अपना ये DELED का कोर्स कंप्लीट करेंगे। फिर आपका DELED कंप्लीट हो गया, या मान लो आप फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में ही हैं, तो इस फर्स्ट और सेकेंड ईयर में रहते ही आपको देना होता है सी टेट। ओके, सी टेट क्या होता है? सेंट्रल Teacher एलिजिबिलिटी टेस्ट। मतलब कि आप एक ये स्टार्टिंग है, जैसे एंट्रेंस टेस्ट से आपका एडमिशन हो गया DELED में, वैसे ही सी टेट से आप इस लायक बन गए कि हाँ अब आप जो है Teacher के एग्ज़ाम दे सकते हैं, आपके अंदर इतना बेसिक नॉलेज है कि आप एक Teacher बनने के लायक हैं, तो उसके लिए आपका ये सी टेट लिया जाता है। ठीक, फिर कुछ अलग सा नहीं है, आप जैसे ही DELED में एडमिशन लेते हैं तो सी टेट के आप मतलब इतना सुनोगे अपने डाइट में कि आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि सी टेट में करना क्या होता है। ठीक, उसके बाद क्या होता है कि आपको सी टेट में 90 प्लस मार्क्स लेने आने लेके आने होते हैं और कैटेगरी वाइज थोड़ा सा रिलैक्सेशन भी मिलता है। फिर आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं कि आप केंद्रीय विद्यालय का Teacher बन सकते हैं, DSSSB के थ्रू दिल्ली गवर्नमेंट में Teacher बन सकते हैं, राजस्थान में Teacher बन सकते हैं। मतलब जितने भी स्टेट हैं सब स्टेट का जो भी Teacher का एग्ज़ाम होता है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं इसके बेस पर। अब ये जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं, जैसे कि केंद्रीय विद्यालय का हो गया, उसकी भी कट ऑफ बनती है, जिसमें जितने ज़्यादा मार्क्स आप लेके आएंगे आप कट ऑफ के अंदर आएंगे और आपका सिलेक्शन होगा। और केंद्रीय विद्यालय में होता है आपका इंटरव्यू होता है और फिर आपका सिलेक्शन होता है। हम्म। विद्यालय के अलावा आप DSSSB का एग्ज़ाम दे सकते हैं जिसमें आपकी मेरिट बनती है और उस मेरिट में जिसके ज़्यादा मार्क्स होते हैं उनका डायरेक्ट सिलेक्शन होता है, उसमें इंटरव्यू नहीं होता। ओके, फिर आप राजस्थान में Teacher बन सकते हैं। राजस्थान में आपका सी टेट नहीं चलता है। राजस्थान के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, राजस्थान का रीट होता है आर टेट, उसको आप क्वालिफाई करेंगे। उसको क्वालिफाई करने के बाद एक और, मतलब अब राजस्थान में भी दो एग्ज़ाम हो चुके हैं, तो वो दूसरा एग्ज़ाम भी देना होगा और दूसरे एग्ज़ाम में अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो आप वहाँ पर Teacher बनेंगे। ऐसे ही आपका बिहार का है तो बिहार में आपका सी टेट चलेगा। सी टेट के बाद आपका एक और एग्ज़ाम होगा और उस एग्ज़ाम में अगर आप अच्छे मार्क्स लेके आते हैं तो आपका सिलेक्शन होगा। हम्म, तो ऐसे अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग process है। भोपाल में भी होता है कि उस वहाँ पे आपका सी टेट आपके पास है तो वर्ग थर्ड की, मतलब कि थर्ड वर्ग थर्ड बोलते हैं उसमें जो एग्ज़ाम होता है उसको, उसका फॉर्म फिल कर सकते हैं और वहाँ पे भी आपका मेरिट बेस है, जितना ज़्यादा मार्क्स लेके आओगे उतना ज़्यादा सिलेक्शन के चांसेस होते हैं। तो इतना लंबा process होता है। ट्वेल्थ क्लास के बाद आपको एंट्रेंस देना है एडमिशन के लिए DELED में, और DELED में एडमिशन के बाद सी टेट, सी टेट के बाद फिर बहुत सारे competitive exams देने हैं, उनमें से जिसमें आपका सिलेक्शन हो जाता है आप वहाँ पे teacher बन जाते हैं। ओके, तो ये पूरा process है आपका स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कि आप कब तक teacher बनेंगे। और फिर अब इसमें डिपेंड करता है कि आपने तैयारी किस हिसाब से कर रहे हो। मैं तो आपको यही बोलूँगी कि अभी आप एंट्रेंस के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उसको फोकस होके करिए, ताकि यही तैयारी आपको सी टेट में भी काम आए और बाकी जो competitive exams होंगे उनमें भी काम आए। तो सीरियस होकर अभी से पढ़ाई करिए। हम्म, अभी जो है मेरी वीडियो थोड़ी कम आ रही है क्योंकि अभी मैं यहाँ पे बिहार में जनगणना के काम में लगी हुई हूँ, तो उसका आपको स्ट्रेस नहीं लेना है। मैं कुछ कुछ टाइम पे जैसे मेरे को मौका मिलता है मैं आपके लिए वीडियो बनाती हूँ, और फिर आपका जो आप कहते हैं सब्जेक्ट वाली वीडियोस तो वो भी बनाऊंगी जैसे थोड़ा सा फ्री हो जाती हूँ। हम्म, अब मैंने बुक तो आपके साथ शेयर की थी, नोट्स की जो बुक है वो शेयर की थी मैंने आपके साथ, तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं उसमें आपके सिलेबस को कवर करवाया गया है, तो वो उसको परचेज कर सकते हैं। comments box में मैं लिंक दे दूँगी। ओके, तो थैंक यू। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बताइएगा।